तो जो CA final के students हैं आपके लिए छोटे सी news है that is हम लोग एक MCQ test organize करने वाले हैं we are going to organize a MCQ test free of cost for the CA final students objective is कि you know the learning should be combined with fun elements अगर हम मजे के साथ परेंगे तो हम और अच्छे से perform कर सकते हैं हम और अच्छे से परहाई कर सकते हैं so that is why हमने ये एक initiative लिया है कि एक free MCQ test हम लोग रखेंगे CA students के लिए तो यहाँ पर क्या होगा मेरे telegram channel के अंदर ये जो MCQ test है ये conduct होगा so इसके अंदर what we are going to do is 1st May से लेके 6th में तक हम लोग ये test organize करने वाले हैं that is what we can call is the test week right so the 1st May से लेके 6th में तक आपन ये test organize करने वाले हैं इसमें 3 दिन आपन law के test रखेंगे और 3 दिन आपन audit के test रखेंगे इसके अंदर मैं आपको topics divide करके दे दूँगा कि अगर 3 दिन में law का test है so in that various scenario law के test के अंदर कौन कौन से topics कौन से दिन cover किया जाएंगे सब कुछ covered नहीं होगा slavers के अंदर law में we'll try की 40% तक slavers हम cover कर सके and audit के अंदर again we'll try की 40% तक slavers आपन cover कर सके वो areas आपन cover करेंगे जिससे generally MCQs exam के अंदर पूछा जाता है तो law में 3 दिन test लेगा हमारा that is 1st to 3rd of March 1st to 3rd of May sorry and उसके बाद audit में 3 दिन हमारा test लेगा that is 4th to 6th of May तो 3 दिन law का test लने वाला है, 3 दिन audit का test लने वाला है daily basis में क्या होने वाला है कि आपको चैप्टर्स में दूँगा उससे करीबन 10 MCQs में आपसे पूछोंगा 10 MCQs में आपसे पूछोंगा 10 MCQs I will ask you and आपने क्या करना है उन 10 MCQs को वहाँ पर answer करना है एक time fixed होगा कि daily शाम को 5 बज़े और 6 बज़े we'll decide that time कि उस particular time slot के अंदर में क्या कर दूँगा तो वहाँ पर MCQs जाल दूँगा तो वहाँ पर आपके पास option होगा कि you can choose any one answer और जैसे ही आप answer choose करते हो तो क्यो जाएगा वहाँ पर की आपको पता चल जाएगा कि आपने जो answer correct choose किया है या फिर अपने answer गलत choose किया है तो accordingly 10 MCQs अगर मैंने वहाँ पर डाला है तो आप अपने marks figure out कर सकते हो कि 10 में से कितने MCQs मैंने correct किया है 10 में से मैंने 7 MCQs correct किया है या 8 MCQs correct किया है या 9 MCQs correct किया है उसी दिन रात को मैं क्या करूँगा कि उन answers के reasons साथ यसाथ channel में डाल दूँगा कि कौन से answer का क्या reason था justification क्या था answer का so that again I will put तब self assess कर सकते हो अपने आपको कि या ठीक है मैंने 10 में से कितने MCQs किया किया है correct किया है और साथ यसाथ मैं justifications दूँगा अगर मुझे लगे कि कहीं बहुत जादा नीर है तो video justification ले आऊँगा मैं अपने YouTube चैनल के अंदर वरना justification आपको message के थूँ टेलिग्राम चैनल पे मिल जाएगा alright तो ये एक self assessment test होगा ये जो test होगा आप सिफ और सिफ मेरे टेलिग्राम चैनल के अंदर दे सकते हैं टेलिग्राम चैनल के अंदर you can give the test so accordingly आप क्या करोगे मेरे टेलिग्राम चैनल अगर आपने भी तक subscribe नहीं किया है आप टेलिग्राम चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लो that is law and audits आगावा CA सानिध्यसराफ जो description box है उसके अंदर मैंने टेलिग्राम का link दिया है और suppose अगर उस वो link corporate नहीं करता so आप Google में डाल सकते हो law and audits आगावा CA सानिध्यसराफ या पिर CA सानिध्यसराफ टेलिग्राम link तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा right so वहाँ पर हम लोग क्या करेंगे test organize करेंगे so be prepared first may to 6th of may will be conducting test on a daily basis the MCQ test आपके concepts check होंगे basically आपने कितने questions का answers वहाँ पर सही दिया है दोस्तो test जो है ना वो हमारे learning का एक important part है हमारे learning का critical part है मैं हमेशा कहता हूँ कि जितना जादा test दे सकते हो आप उतना जादा बहतर होगा आपके लिए पहला objective अपना हमेशा होता है कि अपने को concept से यार करना है दूसरो objective अपना हमेशा होता है कि अपने को number of revisions ensure करने है और third objective मैं कहता हूँ कि आपको क्या करना है test देना है आपको written practice करनी है क्योंकि हमारे final के अंदर descriptive portion भी आता है MCQ portion भी आता है तो इस test के मादि हम समलोग MCQ areas को cover करने की कोशिश करेंगे but once again let me tell you कि ये जो MCQs होंगे telegram channel के अंदर possible नहीं होता कि मैं lengthy case based MCQs पूछ पाहूँ आपसे तो ये जो MCQs होंगे conceptual MCQs होंगे जिसको objective होगा ये check करना कि आपके concepts पराबर है कि नहीं है इसके अलावा अगर आपने detailed test देना है if you want to give test in a detailed manner जो कि बहुत सथ advisable रहता है CES students के लिए because जैसे एक individual को doctor के दुआर अपने health check-up regularly करा लेना चाहिए वैसे ही CES student को क्या करना चाहिए regular basis में test देते रहना चाहिए और अपने performance को regular basis में assess करना चाहिए तो अगर आप detailed basis में test देना चाहते हो तो उसके लिए अपना mentor हमारा जो अपना mentor organization है वो आपके platform प्रवाइड करता है तो again you can associate with us via that platform तो अपना mentor के अंदर हमारा test series का platform है you can visit www.apnamentor.com जहांपे हर subject के अंदर chapter wise test, 100 marks test, MCQ test सब कुछ आपके लिए available होता है proper way में आप answers लिखते हो आप हमारी team को send करते हो वो आपके papers को evaluate करते हैं उसमें कम्या निकालते हैं उसमें suggestions बताते हैं और आपको दुबारा भेज़ देते हैं तो वो एक detailed checking mechanism हो गया तो again आप interested हो आप अपना mentor.com में विजिट कर सकते हो ये जो test की मैं बात कर रहा हूँ ये detailed checking test नहीं है ये सिभी MCQ test है ये सिभी MCQ test है daily basis में 10 questions में आपके लिए बनाऊंगा और 10 questions बनाके मैं आपके लिए डालूंगा आप क्या करोगे वहाँ पे अपना option choose करोगे और देखोगे कि आपके जाधतर answer सही है की नहीं है and आप check कर लोगे कि whether conceptually I am going right or not so this is the objective of this MCQ test तो उमीद करता हूँ दोस्तों कि हमारा ये जो एक नया initiative है आपको पसंद आया होगा अगर ये initiative आपको अच्छा लगा है तो यार विडियो को like करने में बिलकुल कंजूस ही मत करना विडियो को share जरूर करना और चैनल को subscribe करना मत भूलना ना कि एवल MCQ test वेल कि इसके लवा बहुत कुछ है जो इस channel के अंदर आपको मिलने वाला है और regular basis में हम आपको provide करने वाले हैं right so don't forget to motivate us by liking the videos that is your motivation and दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि हम ऐसा कोई और initiative लेकर आएं तो आप again comment section में डाल सकते हूँ अगर हमारे लिए possible हुआ तो we'll try that वो जो आप comment में डाल रहे हो आपकी जो wish है आपकी जो desire है हम उसे पूरी कर पाएं कोशिश करेंगे guarantee नहीं बोल सकते बट कोशिश ज़रूर करेंगे so one second guys all the very best for exams take care love you all